नर्श्वर मैं मंजूरूद्याल और आप सभी का स्वागत एल लाइव टीवी समाचार में बढ़ते हैं आज की खास ख़बरों की तरब बल्रामपूर में वित्वेहिन सिक्षकों नेजिलावेसिक सिक्षाधिकारी और अपरजिलाधिकारी को दिया घ्यापत बढ़ती कुरूना महामारी के बीच जहां सरकार ने सभी विद्यालेयों को बंद करने का निर्देश चारी किया है तो वहीं पिछले वर्ष के अपेक्षा इस साल निजे विद्याले भी अधिक समय तक खोले गया है किन्तो अब इस कुरूना काल में पुना विद्यालेयों परवकाश रूपी खत्रा मंडराने लगा है जिसको लेकर अब निजे विद्याले के संचालक सरकार से अपनी गुहार लगाने में जुट गया है इसी को लेकर बलरामपुर में विद्याले प्रवंधक संच के पैनर तले निजे विद्याले के प्रवंधकों ने राजय पाल को संबोधित अपर जिला अधिकारी और जिला बेसिक सिक्षा अधिकारी को एक ग्यापन दिया है जिसमें नीजी विद्याले के प्रबंध को ने मांग की है कि सरकार किसी भी कीमत पर 13 जन्वरी के बाद विद्याले को बंद ना करे विद्याले बंद होने से जहां विद्यार्थियों का अच्छती होता है तो वहीं विद्याले में कारेरत सिक्षकों के उपर रोजी रोटी की भी भारी समस्या खड़ी होती है महीं अब आज सरकार ने 23 जन्वरी तक की ही छुट्टी को बढ़ाकर 30 जन्वरी तक कर दिया है जिसको लेकर अपनी जे विद्याले के प्रबंधक चिंतित नजर आ रहे हैं उनका कहना है कि यदि विद्याले के यही इस्थिती रही तो हम लोग आत्महत्या के भी शिकार हो जाएंगे और हमारे विद्याले में कारेरत सिक्षक बेरोजगारी का शिकार होंगे लाइफ टेवी समचार के लिए भलरामपूर से दामोदर शुकला की रेपोर्ट हम लोग की समच्चाएं यह हैं सर की जैसा की सासन से हम लोग को निर्देश दिया गया है कि 23 जनुरी तक हम लोग विद्याले बन रखें हम लोग उसका अक्सेसा पालन कर रहे हैं लेकिन आगे निभी दनी है कि इसके बाद हम लोग के विद्याले को 24 से खोलने की अनमत दी जाए जैसा की अन्य प्रदेश में दिया जा चुका है अन्यता हम लोग के जो करमचारी हैं सिक्षक हैं वो भुकमरी के करकार पर पहले से ही हैं और यह चुट्टी और बढ़ गया तो बहुत समस्या उत्पन हो जाएगी कई प्रबंदक तो हमारे इस करोना काल में आत्वात्या कर चुके हैं उनके परिवार आज सड़क परा चुके हैं इसलिए हम लोग चाहते हैं कि जिस प्रकार से मार्केट में सिनेमा हाल खुला हुआ है रोडवेज बसें चल रही हैं माल खुला हुआ है सराप की दुकाने हम्ली हुए है और विद्याले को चोड़ कर बाकी मुट सब परोट्टोकाल का पालन करते हुए सब खोला गया है एसे हम लोग परोटोक्र का सब अपरलन करते हुए विद्याले को आगे बंद न किया जाए यही विशेश निमेदन है